हेलो दोस्तों, मैं नाजिम हुसैन आज फिर आपके लिए लेकर आया हूँ एक और नया वीडियो। दोस्तों, आज का हमारा वीडियो है एक्सेल में जो फार्मूला सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जो सबसे ज़्यादा यूज़ में लिया जाता है, उसके ऊपर है। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ वी लुकअप फार्मूले की, कि किस तरह से हम एंड्रॉयड मोबाइल में वी लुकअप formula use में ले सकते हैं। आप इसको फार्मूला बार में नज़र आ रहा होगा वी लुकअप फार्मूला, ये देखिए तो किस तरह से हम वी लुकअप formula यूज़ में लेते हैं, आज मैं आपको ये बताने वाला हूँ। आप देखेंगे, आपको मैं एक ट्राई करके बता देता हूँ। ये यहाँ पे मैंने कुछ नाम है, ये मेरा ऊपर data, name, father name, department, salary. यहाँ मैं किसी भी का भी नाम डालता हूँ जो कि मेरा डेटा में है, तो उसकी सैलरी ऑटोमेटिक आ जाती है। ऊपर वी लुकअप फार्मूला लगा हुआ है, आप देख रहे हैं। दूसरी चीज़ एक बार ये प्रैक्टिकल करके दिखा देता हूँ। जैसे कि मैंने यहाँ नाम, नाम डाला किसी का, मैं, मैं यहाँ नाम डाल देता हूँ अजान, जो कि मेरे डेटा में है, और मैंने इस फॉर्मूले को अप्लाई कर दिया। आप देखेंगे यहाँ अजान की सैलरी पच्चीस हज़ार है, तो यहाँ पे ये सैलरी पच्चीस हज़ार आ गई। इसी तरह से मैं अब यहाँ पे नाम चेंज कर देता हूँ। मान लीजिए मैं यहाँ पे नाम डाल देता हूँ रेहान, ये रेहान, और मैंने अप्लाई कर दिया। तो ये देखिए यहाँ पे ये सैलरी है रेहान की छब्बीस हज़ार रुपये। ये देखिए ये छब्बीस हज़ार रुपये रेहान की सैलरी, तो ये रेहान की सैलरी यहाँ पे आ गई। अब पहली चीज़ तो ये है फॉर्मूले में, और दूसरी चीज़ जो मैं आपको बता रहा हूँ वो है ये देखिए, अब यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पे ये मेरे नाम इस पहली वाली शीट पे असेंडिंग ऑर्डर में नहीं है, यानी अल्फ़ाबेट के अकॉर्डिंग मेरे ये नाम नहीं है, आप ये चीज़ देखेंगे। और मेरी इस दूसरी शीट के ऊपर, ये जो मेरी दूसरी शीट है, इसमें ये सारे नाम असेंडिंग ऑर्डर में है अल्फ़ाबेट के अकॉर्डिंग। लेकिन दोस्तों ये सारे नाम वही नाम हैं जो कि मेरी इस पहले वाली शीट पे अजाम, अजान, अजीम वगैरह वगैरह। लेकिन मुझे यदि सबके फादर्स नेम चाहिए, मान लो यहाँ पे मुझे मेरे ये कुछ नाम है, मुझे इन सबके फादर्स नेम चाहिए, तो मैंने इनको टाइप नहीं किया है, मैंने इनको वी लुकअप फार्मूला से लिया है। अब वी लुकअप फार्मूला आप फार्मूला बार में देख ही रहे होंगे। अब मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ कि ये वी लुकअप फार्मूला लगा कैसे है। तो इसके लिए देखिए सबसे पहले क्या करना है, जैसे मान लीजिए मुझे इन सबका डिपार्टमेंट जानना है, इन सब का मैंने ये नाम vlookup formula से लिया है। अब मैं इसी तरह से आपको इनके डिपार्टमेंट और सैलरी उस वाली शीट से लेके बताऊंगा। ये देखिए, ये मेरी दूसरे नंबर की शीट पे इनके डिपार्टमेंट और सैलरी है, जो कि मैं अब मेरी ये तीसरे नंबर की शीट पे मैं इनको किस तरह से लेऊंगा मैं आपको ये चीज़ बताऊंगा, यानी vlookup formula कैसे लगेगा मैं आपको आज ये बताऊंगा। सबसे पहले आप सबसे टॉप की सेल सेलेक्ट कर लें। इसके बाद आप यहाँ से राइट में नीचे की तरफ ये एरो है, इस एरो पे जाएं, यहाँ से आप फार्मूला ले लें। क्या ले लें? फार्मूला। फार्मूला में आप लुकअप एंड रेफरेंस ले लें, यहाँ से आप ले लें vlookup. ये आपने vlookup ले लिया। अब दोस्तों vlookup ले लिया तो आपको क्या क्या किस तरह से vlookup लगाना मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहली चीज़ तो हमें वो value lookup value, lookup value होती है कि हमारा वो नाम, वो वैल्यू जिसको कि यानी जिसको कि मेन ऑब्जेक्ट मानकर सर्च किया जाए, तो यहाँ मेन ऑब्जेक्ट माना जाएगा नेम को। तो ये मैंने नेम वाली सेल को क्लिक कर दिया तो मेरा आप फार्मूला बार में देखेंगे ए टू। अब मैं table arrye पे क्लिक करूंगा। ये table arrye पे मैंने क्लिक किया तो table arrye तो मेरी फर्स्ट रो पे है, दूसरे नंबर की शीट पे है। तो मैं यहाँ से ये देखिए मैंने कंप्यूटर पे टैप किया और यहाँ पे ये मैंने शीट नंबर टू पे आ गया। अब यहाँ पे है मेरा table arrye कि इस टेबल में से मेरे, मेरा vlookup formula अपने डेटा को पिक करना चाहिए। तो अब मैं यहाँ से ए वन से लेके ये मैं पूरी टेबल सेलेक्ट कर लेता हूँ। मैंने ये पूरी टेबल सेलेक्ट कर ली। अब वापस से फार्मूला बार में आप देखेंगे फार्मूला लग चुका है। अब वापस से मैं शीट नंबर तीन पे चला जाऊंगा। शीट नंबर तीन पे आ गया। इसके बाद अब आप देखेंगे अब है कॉलम इंडेक्स। कॉलम इंडेक्स यानी उधर मुझे यहाँ पे कौन से कॉलम की वैल्यू चाहिए। तो आप देखेंगे शीट टू पे मेरा डिपार्टमेंट तीसरे नंबर के कॉलम में पहला ए नेम है, दूसरा फादर नेम है, तीसरा डिपार्टमेंट है। तो ये तीसरे नंबर का कॉलम है जो मैं शीट तीन पे जाऊंगा। शीट तीन पे गया। अब मैं यहाँ पे टैप किया मैंने। अब है कॉलम इंडेक्स। तो यहाँ कॉलम इंडेक्स यानी मेरा किस नंबर का वो कॉलम है, तो ये मेरा तीसरे नंबर का कॉलम है। इसको मैं यहाँ पे टाइप करूँगा थर्ड। ये मैंने यहाँ पे टाइप किया तीन। अब लुकअप रेंज, रेंज लुकअप का मतलब फॉल्स या ट्रू होता है, तो हमें यहाँ पे सिर्फ रेंज लुकअप पे क्लिक करके यहाँ पे सिर्फ जीरो टाइप करना है। दोस्तों अभी हमारा vlookup कंप्लीट नहीं लगा है। vlookup लगाने के लिए हमें जो हमारा ये सीट शीट का जो ये सेल रेंज है, table arrye है, इसको लॉक करना होगा। इसको लॉक करने के लिए ये जो हमारा ए वन से लेके डी इलेवन, ये जो है ए, ए के आगे पीछे में डॉलर का साइन लगाना होगा और डी के भी आगे पीछे में डॉलर का साइन लगाना होगा। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। ये देखिए मैं यहाँ से ये बोर्ड पे जाता हूँ और यहाँ से ये मैंने डॉलर का साइन ए के पहले लगा दिया। अब मैं ये डॉलर का साइन ए के बाद में भी लगा देता हूँ। इसी तरह से ये डी के पहले भी मैं डॉलर का साइन लगा दूंगा और डी के बाद में भी ठीक मैं डॉलर का साइन लगा दूंगा। दोस्तों ये हमारा फार्मूला कंप्लीट हो चुका है, ये हमारा फार्मूला कंप्लीट हो चुका है। अब मैं आपको कैसे बताऊं, क्योंकि अब ये जो हमारा राइट का निशान है हम फार्मूला अप्लाई कर देंगे ग्रीन कलर का। ये देखिए मैंने इसको टैप किया, आप देखेंगे अजान का डिपार्टमेंट कौन सा आ गया, ऑपरेशन। अब आप सीट टू पे जाके मिला लीजिए अजान का डिपार्टमेंट कौन सा है। तो आप देखेंगे ये दसवें नंबर की रो में अजान का डिपार्टमेंट ऑपरेशन है, अजान का डिपार्टमेंट ऑपरेशन है। अब आपको ये पूरा पूरे डेटा पे चाहिए तो आप सिर्फ सिंपल सा इसको टैप करें, आपके सेल को टैप किया जिसमें हमारा ये फार्मूला लगा हुआ है, यहाँ पे टैप करते ही हमारे ये फिल, ये एक बार आ गई, इसमें हम करेंगे फिल। फिल करते ही हमारे हैंडल सॉलिड हैंडल में चेंज हो गए। अब सिर्फ इन हैंडल्स को पकड़कर आप नीचे की तरफ ड्रॉ कर दीजिए, खींच दीजिए। तो ये देखिए सबके जो जो भी डिपार्टमेंट थे, अजान का ऑपरेशन है, अजीम का मैनेजमेंट है। चेक कर लेते हैं अजीम का मैनेजमेंट है क्या। ये देखिए अजीम का मैनेज कौन सा डिपार्टमेंट है, मैनेजमेंट है। तो दोस्तों इसी तरीके से शाहिद का डिपार्टमेंट सेल्स का है, याकूब का अकाउंट का है। चेक कर लेते हैं, शाहिद का डिपार्टमेंट सेल्स का है, याकूब का डिपार्टमेंट अकाउंट का है। तो दोस्तों ये देखिए हमने कितनी आसानी के साथ vlookup formula लगाया है। एक बार और मैं आपको लगा के बता देता हूँ, इस बार मैं सैलरी में लगाता हूँ। ये देखिए मैं एक बार इसको ऑटो फिट कर दिया मैंने, ये इसको ऑटो फिट कर देता हूँ। अब ये सैलरी यहाँ पे वही दोबारा लगा के बता रहा हूँ दोस्तों कि आपको बहुत इजी और आसानी से हो जाए। ये सैलरी मैंने सेलेक्ट कर ली, यहाँ से मैंने टैप किया, फार्मूला में मैं गया, यहाँ पे लुकअप प्रेफरेंस, यहाँ से मैंने वी लुकअप लिया। वी लुकअप लेने के बाद सबसे पहले लुकअप वैल्यू, लुकअप वैल्यू में मैंने नाम दे दिया। नाम के बाद मैं इसको ये table arrye पे जाऊँगा, table arrye से मैं सेकंड नंबर की शीट पे जाऊँगा। ये देखिए ये शीट पे गया, ये मैंने शीट सेलेक्ट कर ली।
ये मैंने शीट सेलेक्ट कर ली, ये शीट सेलेक्ट कर ली। अब वापस से शीट नंबर तीन पे चला गया। नहीं, पहले शीट नंबर हमारा जो ये सैलरी है कौन से कॉलम में हम देखेंगे, पैक ए एक बी दो सी डी, यानी ये चौथा नंबर का कॉलम है। शीट तीन पे आया, मैंने यहाँ पे टैप किया तो अगली वैल्यू है कॉल इंडेक्स। कॉल इंडेक्स हमारा फोर नंबर का है, मैंने फोर नंबर चालू टाइप किया। अब है रेंज, अब इस रेंज पे मैं सिर्फ ज़ीरो टाइप कर दूंगा। अब जो मुझे काम करना है वो काम करना है, जो ये शीट टू के जो ए वन से ए टू table arrye है, इसमें ए जो भी सेल एड्रेस का जो हमारा अल्फ़ाबेट है, अल्फ़ाबेट है उसके आगे और पीछे में डॉलर का साइन लगा देना, बस इस चीज़ का ध्यान रखना आपको, और कहीं कोई दिक्कत नहीं है। ये मैंने डॉलर का साइन ये देखिए ये लगा दिया, ए और ये डी के पहले भी और डी के बाद में भी मैंने ये डॉलर का साइन लगा दिया। अब मैंने इसको अप्लाई कर दिया। अप्लाई करते ही आप देखेंगे सैलरी आ गई। सैलरी अजान की सैलरी पच्चीस हज़ार है। मैं शीट टू पे जाके चेक कर लेता हूँ एक बार, अजान की सैलरी क्या पच्चीस हज़ार है? जी हाँ, अजान की सैलरी आप देखेंगे दसवें नंबर की रो में पच्चीस हज़ार है। वापस शीट तीन पे आया। अब मैं इसको फिल करूँगा, तो फिल करने के लिए मैं क्या करता हूँ, मैं इसको डबल टैप करूँगा। सॉरी, डबल टैप नहीं करना, सिर्फ टैप करना। टैप करने से ही मैंने ये टैप किया और ये थोड़ी सी देर तक टैप किया, ये मेरा फिल, ओ ये मैंने टैप किया। टैप करने से ये फिल वाला हमारी बार आ गई। थोड़ी देर टैप किए रखना, फिल पे क्लिक करूंगा, हमारे सॉलिड हैंडल में चेंज हो गए और हैंडल्स को पकड़ के मैं नीचे खींच दूंगा। ये देखिए सबकी सैलरी चेंज हो गई। अब यदि आप उधर शीट टू में किसी की सैलरी चेंज करते हैं तो ऑटोमेटिकली इधर भी सैलरी चेंज हो जाएगी। जैसे कि मानता हूँ कि मैं इधर रेहान की सैलरी छब्बीस हज़ार है, इनका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहा है, तो मैं यहाँ पे इसकी छब्बीस हज़ार की जगह इनकी सैलरी में कर देता हूँ बयालीस हज़ार। ओके दोस्तों, अब ये मैंने बयालीस हज़ार सैलरी चेंज कर दी। मेन जो हमारी शीट नंबर टू है, अब देखते हैं हम, हमने जहाँ vlookup formula लगाया है वहाँ पे बयालीस हज़ार हुई है या नहीं हुई है। रेहान की सैलरी आप देखेंगे, रेहान की सैलरी बयालीस हज़ार हो गई है। तो दोस्तों इस बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही आसान तरीके से हम vlookup formula लगा सकते हैं android mobile में भी, और हम हमारे काम को बहुत ही इजी बना सकते हैं। दोस्तों आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। ओके दोस्तों, ओके, अल्लाह हाफिज़।